ये देखिए guys, yummy tasty and delicious की सब्ज़ी, आलू और दही की। कोई भी चीज़ ना हो घर में तो आप इसे बना करके तैयार करिए, बहुत यम्मी, बहुत टेस्टी। तो चलिए देखते हैं कैसे बनी है। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए मीडियम साइज़ के चार आलू ले लिए हमने, जो कि हम इसे छील करके वॉश करके रख लिए हैं और इस तरह से हम इसे काट लेंगे। आप जितनी चाहे उतने बड़े टुकड़े कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमने इतने बड़े कर रखे हैं तो आप जैसे समझ में आए वैसे कर लीजिएगा। तो बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी ये सब्ज़ी बनती है। तो ये देखिए हमने कट करके रख लिया है, तो आप देखते रहिएगा। इन टुकड़ों को हम डालेंगे कुकर में, प्रेशर कुकर में, और डाल दिया एक गिलास पानी। अब इसमें हम डाल देंगे नमक, क्योंकि नमक बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बॉयल करते ही आलू में नमक जब हो चला जाएगा ना तो ये बहुत ज़्यादा स्वाद वाले लगेंगे आलू, ठीक है। तो इसी तरह से हम कुकर बंद करके इसमें एक लिड लगा लेंगे। ये देखिए गाइस, हमने ले लिया है दही, तो इसको हमने फेंट कर लिया है। आप चाहें तो आप नॉर्मली ले, घर का दही है, खट्टा दही है। आपको अगर खट्टा दही नहीं पसंद है तो आप सिंपल दही, मतलब कम खट्टा ताज़ा दही ले सकते हैं। तो ये देखिए हमने एक विसल बुला ली है। तो अभी हमने अपने कुकर से आलू बाहर कर लिए हैं और ये अच्छे से बॉयल्ड हो गए हैं। देखिए दही हमारी खट्टी होती है, तो खट्टी कोई चीज़ हो, चाहे वो टमाटर ही क्यों ना हो खट्टे अधिक, तो उसमें सब्जियां आलू कुक नहीं होता जल्दी से, इस वजह से हमने बॉयल करके आलू लिया हुआ है, ठीक है। तो इसको देखिए हम तोड़ कर भी दिखाई देते हैं। ये देखिए अच्छे से बॉयल हो चुका है। तो चलिए बनाते हैं अपनी सब्जी। तो ये देखिए गाइस, हमने ले लिया है अपना पतीला, जिसमें हमने तीन से चार स्पून ऑयल डाल देंगे। ये डाल दिया हमने ज़ीरा, हींग, क्योंकि हींग का स्वाद बहुत अच्छे से आता है, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डाल दिया पानी, जिससे कि हल्दी वगैरह जो हम ये ड्राई इंग्रेडिएंट ड्राई मसाले डालें वो जले नहीं, तो इस वजह से। तो अब देखिए हम डाल रहे हैं लाल मिर्च पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, और धनिया पाउडर। ये हमने डाला बेसन एक स्पून। इसको डालने से आपके जो dahi aloo हैं वो बिल्कुल भी फटेंगे नहीं, बहुत अच्छे से बहुत यम्मी टेस्टी डिलीशियस बनकर तैयार होगा। इसलिए हमने ये हमने डाला लाल मिर्च पाउडर। अगर हम लाल मिर्च पाउडर पहले से ही डाल देते ना तो लाल मिर्च पाउडर ज़्यादा भुन जाता और उसमें तीखी सी झाग आने लगती, जिसकी वजह से खांसी वगैरह आ सकती है। इसलिए हमने बेसन को भूनने के बाद में लाल मिर्च पाउडर डाला है। और अब हम इसमें भून लेंगे अच्छे से।
और इसको भूनने के बाद में हम क्या करते हैं, देखिए गाइस ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा बच्चों को पसंद आती है क्योंकि इसमें खट्टापन भी होता है ना, इस वजह से। कि हमने डाला हुआ है एक गिलास पानी। आप पानी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमने एक गिलास डाल लिया है, आप एक का आधा भी कर सकते हैं। और ये देखिए दो कटोरी अब हम डालेंगे इसमें फिटा हुआ दही। तो इस तरह से चलाते हुए बिल्कुल हाथ रोकेंगे नहीं, चलाते हुए ही हमें इसमें डालना है जिससे कि हमारा फटे नहीं। वैसे तो बेसन हमने ऐड किया हुआ है, बेसन ये दूसरा कटोरी दही बेसन ऐड किया हुआ है जिसकी वजह से ये फटेगा तो नहीं, लेकिन फिर भी आप चलाते रहिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस उतनी देर चलाना है जितनी देर बॉयल आ जाए। तो ये देखिए हमारे जो मिक्सचर है उसमें बॉयल आ चुका है। तो अब इसको हम गाढ़ा होने तक पका लेंगे अच्छे से। जितना मतलब जितनी थिक हमें चाहिए ग्रेवी उतना ही थिक हम पका लेंगे। तो ये देखिए हमारा हो चुका है, लगभग लगभग थिक होने लगी है ग्रेवी। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे बॉयल्ड आलू। अभी ध्यान रखिएगा अभी हमने नमक नहीं ऐड किया है, जो कि हम नमक बाद में ऐड करेंगे। तो ये देखिए बॉयल्ड आलू ले लिए हैं, अब इनको हम अपनी ग्रेवी में डाल देंगे क्योंकि इस समय हमारी ग्रेवी कुक हो चुकी है और आलू भी हमारा बॉयल्ड है। और इसीलिए हमने नमक डालने को बोला था क्योंकि अगर आप बॉयल करते समय नमक डाल देंगे ना तो आलू में जो नमक है वो पहले से ही रहेगा, तो वो फीका नहीं लगेगा। वैसे तो ये देखिए इस तरह से हम स्टर करते हुए हल्के हाथों से फिर से बॉयल आने देंगे इस ग्रेवी में। अगर आप ज़्यादा चलाएंगे इस सब्ज़ी को तो आलू हमारे बॉयल्ड हैं जो कि मैशी हो सकते हैं, इस वजह से आप डालेंगे हम नमक टेस्ट के हिसाब से, क्योंकि नमक अब हम डाल देंगे तो ग्रेवी हमारी जितनी रह जाती है या जितनी थिक चाहिए तो उसकी मात्रा भी पता चल जाती है, उसी हिसाब से हम नमक डाल सकते हैं। और अगर आपको dahi wale aloo में गरम मसाला हमने ऐड किया है और धनिया डालकर हम सर्व करेंगे। एक बात और गाइस, अगर dahi wale aloo में आप नमक पहले ही डाल देंगे तो वो दही फट जाएगा, इस वजह से। तो चलिए इसको मिक्स करते हैं और करते हैं सर्व। बहुत टेस्टी और बहुत यम्मी बनकर आता है। गाइस ये चीज़ हमेशा याद रखें कि आप dahi wale aloo बनाएं तो उसमें नमक आप बाद में ही ऐड करें, जिसकी वजह से दही फटेगा नहीं। तो देखिए ये हम सर्व कर रहे हैं, कितना यम्मी लग रही है देखने में सब्जी हमारी। घर में कोई सब्जी ना हो तो ये सब्जी बन करके बहुत टेस्टी बहुत यम्मी बनकर तैयार होती है और बच्चों को भी पसंद आती है क्योंकि ये खट्टी थोड़ी सी तीखी चटपटी होती है तो अच्छी लगती है खाने में। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like subscribe and share. मिलते हैं नेक्स्ट।